नमस्कारम दोस्तों, आज मेरा आपसे एक सवाल है कि क्या हम अपना टूथपेश्ट, क्या हम अपनी टॉबेल, क्या हम अपना पर्श, क्या हम अपनी घड़ी, क्या हम अपना मोवाइल किसी के साथ में सेर करना चाहते हैं? ऐसा कौन है जो इन पर्सनल चीजों को किसी के साथ में सेयर करना चाहेगा आपका जवाब होगा कि कोई भी नहीं ये बात सही है तो जब हम एक छोटी छोटी चीजों को किसी के साथ में सेयर करना नहीं चाहेते हैं तो अपनी सबसे बड़ी संपत्ति, सबसे बड़ी दौलत जो हमारी उर्जा है. हम उसको कियों किसी के साथ में सेयर करते हैं? और ये जाती कैसे किसी के पास में? कैसे सेयर होती है? जब हम किसी बैकति का, बस्तू का या घटना का चिंतन करते हैं. हम उसके बारे में सोचते हैं तब हम उससे connect हो जाते हैं और हमारी उर्जा का बड़ा भाग उसकी तरफ जाने लगता है और जब हम बहुत negative सोचते हैं तब हमारी ग्रंतियां जहर छोड़ती हैं और वो जहर हमारी body में एकटा होता रहता है और बही जहर फोड़ा फंसी और कभी कभी cancer जैसे मारोक के रूप में हमारे सरीर पर प्रिकट होता है तो हम कैसे अपनी छोटी छोटी आदतों से कितनी बड़ी बड़ी अपनी हानिया कर रहे हैं ऐसी machine भी आ चुकी हैं जो आप क्या सोच रहे हैं पॉजिटिब सोच रहे हैं कि निगेटिब सोच रहे हैं वो तुरंत बता देंगे जब आप निगेटिब सोचेंगे तब आपकी frequency बहुत low level पर होगी और जब आप अपने चिंतन को बदलेंगे और आप सकारात्मक सोचेंगे तब आपकी frequency का level बहुत high होगा ऐसा मसीन तुरंत बता देती है तो एक खुसी की बात ये भी है कि हमारे ये उपरी सरीर पर यदि कोई घाओ हो गया कोई चोट लग गई तो इसे भरने में time लगता है लेकिन यदि हमें भीतर से अपने आपको ठीक करना है तो मन की इस्तिती बदलने पर तुरंत ठीक हो जाते हैं हम क्योंकि हमने negative चिंतन किया था तो मसीन प्रकॉंसीलो बता रही थी हमने तुरंत चिंतन चेंज किया तुरंत result चेंज हो गए लेकिन हम भारतियों को एक बहुत बड़ा सौंक है और बो सौंक है बातचीत करने का हम सब कुछ किये बना रह सकते हैं लेकिन बात किये बना नहीं रह सकते हैं और जब हम किसी के साथ में गपसप करते हैं तो बही निकलेगा जो हमारे भीतर भड़ा हुआ है थोड़ी देर तो हम अच्छे अच्छी बातें करेंगे, यह हुआ वो हुआ बहुत अच्छी बाते हैं, धर्म की, सत्संग की और थोड़ी देर बाद फिर जो भीतर भरा पड़ा है, पोले सटी और जो भीतर भरा पड़ा था, भो निकलना शुरू होगार किनी लोगों को हम म अध्यम बनाएंगे और उनके बारे में चुगली, उनकी निंदा, उनकी बुराई शुरू कर देंगे, अब हमने उनको इनर्जी देना शुरू कर दिया, और जब हम किसी के बारे में नकारत्मक चिंतन करते हैं, या हम किसी चिंता से ग्रस्त हैं, इन दोनों ही इस्तितियों म हमारे सरीर का जो बजन है वो घटने लगता है और हमें लगता है कि हम फिजिकल फिट हो रहे हैं लेकिन बास्तव में उस चिंता से उस भैसे हमारे सरीर का बजन घटने लगा है कहते हैं ना कि चिंता आदमी को चिता तक पहुंचा देती है हम कहीं बैंक में थोड़ी देर के लाइन में लगे हैं और वहीं पर एक बादचीत का माहल बना लेंगे और जो बैंक का करमचारी है जिस पर हमें deposit करना है जिससे service लेनी है उसकी हम निंदा करना सुरू कर देंगे लेने के लिए लाइन में खड़े हैं वहाँ पर अपना एक गृप बना लिया और जो टिकेट हमें दे रहा है उसकी निंदा सुरू कर दिया तो हम निंदा करने में कितने माहर हैं और हम निंदा करने में माहर नहीं हैं इस तरीके से हम अपने आपको बीमार करने में अपने आ पैदा करते हैं तो यह कोई बड़ी बात नहीं होगी अभी आप का होगे हम क्यों बीमारी बनाएंगे लेकिन हकीकत यही है कि हम ही हैं जो अपने मन में इन तमाम तरीकों से बीमारीयों को पैदा करते रहते हैं तो एक बात और है कि जिस प्रकार की तरंगों को हम पैदा कर रहे हैं जिस प्रकार की तरंगों का संगीत हम बजा रहे हैं उसी तरीके का सब कुछ हमारे आसपास में एकटा होता चला जा रहा है यदी हम यहां से बीन बजा रहे हैं तो हमारे आसपास में सापी साप एखटे होई जाएंगे यह स्वभाविक है तो यदी आपके आसपास में बहुत सारे बिसेले जीब जनतु बिसेले लोग जो आपकी हानी करना चाहते हैं एखटे हो गए हैं तो उनका कोई दोस नहीं है, हमने यहां से ऐसी तरंगों को रेडियेट किया है, ऐसी तरंगय उत्पन की हैं, जिनसे उनको आना ही पड़ा है। और आनन्द प्रकटो होगा। धन्यवाद।